नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चेर परीचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपूर्ण जानकारी को लेकर के जिहां आज का हमारा टॉपिक है लहसुन और दूद का ये उपाए साइटीका का दर्द जोडों का दर्द कोलेस्टरॉल कब्ज और माइग्रेन में किसी संजीवनी से कम नहीं है इसका सिवन कैसे करना है बस इस बारे में जानते हैं आज कर लोगों के जीने का उपाए पहले के अपेक्षा बहुत बदल गया है आज के समय में खान पान में लपरवाही के कारण कमजोरी के साथ स्वास्ते संबंदी भी के सिवन से होने वाले छे बड़े फाइदों के बारे में बताने जा रहे हैं आज कल ज्यादा तर लोगों के घुटनों में दर्द साइटी का की समस्या रहती है कभी-कभी तो ये दर्द इतना बढ़ जाता है कि चलने फेरने में दिक्कत आने लगती है कभी-कभी तो इस सूजन की समस्या भी हो जाती है पर आज हम आपको लहसुन और दूद का ऐसा तरीका बताने जा रहे हैं जिनके प्रयोग से घुटने का दर्द साइटीका अच्छा हो जाता है यहीं नहीं इस उपाय से कुलेस्टरोल, कबज, अपच और माइग्रेन इत्यादी जैसी समस्याओं से ही निजात मिलती है दूद और लहसुन के फायदे साइटीका का दर्द चार लहसुन की गुलियां और 200 ml दूद सबसे पहले लहसुन को काट कर दूद में डाल दें दूद को कुछ मिनर तक उबालें उबलने के बाद इसे मीठा करने के लिए थोड़ा शेहद मिला लें इस दूद का रोजाना सेवन करें जब तक दर्द खत्म न हो जाए तब तक करना है आपको कॉलेस्टरोल, दूद और लहसुन का मिश्रन आपके हरिदय धमनियों के रुकावट यानि उसमें जमे हुए कोलेस्टरोल को खत्म करने में मदद करता है और हाई कोलेस्टरोल की समस्या को दूर करता है कबज, आयरुवेद के अनुसारी हप्राकृतिक पे दूद और लहसुन का मिश्रन आतों को सक्रिय कर कबजी की समस्या को दूर करता है और गुदा मार्ग को भी नर्म बनाता है अपच, दूद और लहसुन का या मिश्रन पाचक रसो के निर्मार में अहम भूमिका निभाता है जिससे एसीडिटी और अपच जैसी समस्याओं में लाब होता है जोडों का दर्द इस दूद में शोथ रोधी तत्व होते हैं जिसके कारण यह जोडों के दर्द में विशेश रूप से फायदे मन साबित होता है अगर आपके घुटनों में दर्द की समस्या रहती है तो इसके लिए नेमित रूप से एक गलास दूद में तीन से चार लहसुन की कलियां डाल कर उबाल कर पीएं आपको लाब होगा इसे पीने से दर्द से रहत मिल जाएगी माइग्रेन माइग्रेन के मरीजों के लिए दूद और लहसुन का यह मिश्रन बेहदलाब दायक है यह समानिय सिर्दर्द से भी निजात दिलाने में मददकार है जिहां दोस्तों तो अगर आप लहसुन और दूद प्रियोक करते हैं एक साथ तो आपको इतनी सारे फायादे होते हैं इसलिए यह बहुत ही कारगर और शदी है हम सभी के लिए क्योंकि हमारे शरीर को पोशक्तत्व भी मिल जाते हैं इसके साथ साथ बहुत सारी बिमारियों से छुटकारा भी मिल जाता है तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बे